इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे। Welcome to study with sumita। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Indian geography top GK GS 30 question, जो कि जो महत्वपूर्ण परीक्षाएँ हैं उन सब में पूछे गए प्रश्न हैं जो बार-बार परीक्षाओं में आते हैं। तो आप भी क्वेश्चन को एक बार पढ़ लीजिएगा पेपर देने से पहले, और 100% आपके इसमें से कुछ क्वेश्चन ज़रूर फंसेंगे, ठीक है। तो बस वन लाइनर है, तो आप इनको एक से दो बार देखेंगे तो आपको याद रहेंगे। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए हो तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं आपको वहाँ पे पीडीएफ सेंड कर दूँगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? तो वह है आपका मणिपुर, ठीक है। कौन सा है? मणिपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 डिग्री चैनल पृथक करता है, मतलब 10 डिग्री चैनल जो है अलग करता है, किसको करता है? अंडमान को निकोबार द्वीप समूह से, ठीक है। भारत में सबसे पहले किस राज्य में सूरज दिखाई देता है? तो वह देता है आपके अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा स्थान भारत का ग्रीनविच कहा जाता है? तो उज्जैन। क्वेश्चन नंबर 5, भारत के केंद्र शासित, यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पे क्या भारत के केंद्र शासित पूछा गया है, केंद्र शासित प्रदेशों में कौन क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? ठीक है, तो ये है अंडमान निकोबार। भारत के किस राज्य की सीमा जो है म्यांमार से उभयनिष्ठ नहीं है? ठीक है, यहाँ पे नहीं है तो है आपका असम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? तो मणिपुर नहीं मिलती है, ठीक है। और इसको अपोजिट साइड में भी पूछ सकते हैं कि मणि-, मणिपुर की सीमा जो है किस देश से नहीं मिलती है, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकता है। पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? ये जम्मू एवं कश्मीर में पाई जाती है। उत्तर प्रदेश के हिमाचल का सर्वोच्च शिखर क्या है? तो वह है आपका नंदा देवी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो वह है आपका सैंडल पीक। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है भाबर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नदियों में से किसका सर्वाधिक बड़ा जल ग्रहण क्षेत्र है? तो वह है आपका गोदावरी का।
सिंधु की सहायक नदियों में कौन पाकिस्तान से होकर नहीं बहती है? ठीक है, जो सिंधु की जो सहायक नदियां होती हैं उनमें से कौन सी ऐसी एक नदी है जो पाकिस्तान से होकर नहीं बहती है? तो वह है आपके ब्यास नदी। ठीक है, अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करिएगा, ठीक है, और कमेंट में बताइएगा कि ये जो क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ तो ये क्वेश्चंस आपको याद थे। नदियों में से कौन सी एक हिमालय की तीनों श्रेणियों को जो है आर पार काटती है? ठीक है, तो वह है आपके सतलज। दूध गंगा नदी कहाँ पर है? तो यह है आपके जम्मू एवं कश्मीर में। किशनगंज एक सहायक नदी है, किसकी है? झेलम नदी की। तो झेलम नदी की सहायक नदी कौन सी है? किशनगंज। ओके, ऐसे भी आ सकता है क्वेश्चन में। फरक्का के बाद गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो फरक्का तक तो जो है गंगा नदी को गंगा नदी के नाम तक ही जाना जाता है, पर उससे आगे गंगा नदी का नाम बदलकर क्या हो जाता है? पद्मा। ठीक है, श्री हरिकोटा द्वीप निकट अवस्थित है, कहाँ पर है? पुलिकट झील में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, भारत का सर्वाधिक यानी कि सबसे अधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा है? तो वह है सलसेट। मोरीबंद डेल्टा जो है आ, किस डेल्टा का उपविभाग है? तो यह है बंगाल डेल्टा का उपविभाग है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 21, भारत के कितने राज्य समुद्र के किनारे हैं? तो वह है आपके 9। पाक की खाड़ी अवस्थित है, कहाँ पर अवस्थित है पाक की खाड़ी? मन्नार की खाड़ी और बंगाल के बीच में स्थित है पाक की खाड़ी। ठीक है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि बंगाल की खाड़ी और बंगाल के बीच में यानी कि किस कौन सी खाड़ी अवस्थित है? तो वह पाक की खाड़ी है। फूलों की घाटी कहाँ अवस्थित है? उत्तराखंड यानी कि उत्तरांचल में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का लगभग 2/3 कोयला कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है दामोदर घाटी में। शिव समुद्रम प्रपात किस नदी पर स्थित है? तो यह आपके कावेरी नदी पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर 26, भारत में झरनों में से सर्वाधिक ऊंचाई वाला कौन सा झरना है? तो वह है आपका कुचिकल झरना। ठीक है, यहाँ पे ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, तो ये आएगा आपका कुचिकल। ठीक है, कुचिकल झरना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में फुल्लर झील स्थित है? तो वह है आपके उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रकूट <clears throat> जलप्रपात स्थित है कहाँ पर? बस्तर में।
चौराबड़ी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? तो वह केदारनाथ मंदिर के उत्तर में। नाथुला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो वह आपके सिक्किम में। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही है। तो बस अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपके लिए थैंक यू। ठीक है, एक और ऐसे, ठीक है कि आपने वीडियो को पूरा देखा, जिसने भी देखा वो ये भी देखेगा, स्माइली। ठीक है, तो बस लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में बताइएगा आपको कितने क्वेश्चंस याद थे, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, एक बात और कहनी थी, जब तक यहाँ तक आए हो तो एक बात और सुन लो। मेरा एक चैनल और मैंने अपना न्यू खोला है, ब्लॉग चैनल है मेरा, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। उसका चैनल का नाम आपको है आओ जीले ज़रा। और अगर नाम से अभी सर्च पे नहीं आ रहा है क्योंकि अभी न्यू है, तो आप मेरे जो है चैनल में लिंक दे रखा है मैंने, आप उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए अब करती हूँ, बाय बाय।